Hello everyone, profit loss के पार्ट वन में हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया था। अब हम पार्ट टू को कंटिन्यू कर रहे हैं। पार्ट टू क्या है, देखो मार्केट प्राइस और डिस्काउंट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो आपको सिर्फ ये वाला फॉर्मूला याद रखना है कि कुछ इंक्रीमेंट होगा तो इंक्रीज की वैल्यू इंटू कुछ डिस्काउंट देंगे, तो increment into discount divided by hundred किसके बराबर होता है, या तो profit परसेंट या फिर loss परसेंट। तो हम जैसे जैसे क्वेश्चन आएंगे इसको डिस्कस करते रहेंगे। जैसे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, a shopkeeper fix the market price of an item thirty five percent above. अब देखो क्या हुआ, थर्टी परसेंट पर अबाउ हुआ है, अबाउ मतलब इंक्रीमेंट हुआ है, यानी कि कोई हंड्रेड की चीज़ थी उसके ऊपर थर्टी फाइव परसेंट हो गया, यानी कि अब कितना हो गया, वन थर्टी फाइव परसेंट हो गया। तो मैंने बताया increment into discount divided by hundred is equal to क्या होगा, profit. इंक्रीमेंट की वैल्यू क्या आ गई, वन थर्टी फाइव, ठीक है। डिस्काउंट अभी नहीं पता, डिवाइडेड बाई हंड्रेड। अब क्या कह रहा है, परसेंटेज बतानी है हमें डिस्काउंट की वैल्यू निकाल के, अगर उसको गेन होना है यानी कि profit होना है एट परसेंट का, यानी कि हंड्रेड की चीज़ पर profit होगा एट परसेंट तो कितनी हो जाएगी, वन हंड्रेड एट हो जाएगी। तो वही मैंने लिखा ये वाला फॉर्मूला, यहाँ पे इंक्रीमेंट की वैल्यू क्या आ गई वन थर्टी फाइव, डिस्काउंट के तो हमें फाइंड आउट करना है, divided by hundred is equal to one zero eight. ये इधर डिवाइड में इधर जाएगा मल्टीप्लाई में, तो one zero eight double zero, और ये इधर मल्टीप्लाई में नीचे आएगा डिवाइड में, ठीक है। तो वन थर्टी फाइव से ये पूरा का पूरा जो कैंसिल होके कितना आ जाएगा यहाँ पे एट्टी आ जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा, हंड्रेड की चीज़ पर डिस्काउंट दे दिया एट्टी परसेंट का, तो अब वैल्यू कितनी बच गई, वैल्यू बच गई ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है, if cost price of an article is eighty percent of its selling price. Cost price किसके बराबर है, eighty percent of selling price के। अब सेलिंग प्राइस इसका मतलब क्या है, cost price is equal to eighty percent into selling price, multiply में नीचे आएगा डिवाइड में, तो cost price upon selling price की वैल्यू कितनी आ गई एट्टी परसेंट, यानी कि cost price upon selling price की वैल्यू कितनी आ गई एट्टी परसेंट हटाने के लिए डिवाइडेड बाई हंड्रेड, यानी कि कोई चीज़ अस्सी में के में लेकर सौ में बेची, यानी कि profit कितना हुआ बीस रुपये का। हमसे profit परसेंट पूछा है तो बीस नीचे divided by cost price into hundred, twenty table पे फोर पे जाता है, फोर से हंड्रेड ट्वेंटी फाइव पे कटेगा, तो कितने परसेंट का profit होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट का profit होगा। नेक्स्ट अपने पास कॉस्ट ऑफ ट्वेल्व ऑरेंज, यानी कि C P of twelve orange किसके इक्वल है, S P of ten orange. अब ये इधर टेन एस पी को इधर ले आओ तो C P upon S P किसके बराबर आ गया, टेन अपॉन ट्वेल्व। दस रुपये की चीज़ खरीद के बारह में बेची है, दो रुपये का फ़ायदा, हमसे profit परसेंट पूछा है तो divided by ten into hundred, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट, कितना हो गया बीस परसेंट का profit हो गया।
नेक्स्ट अपने पास अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है profit after selling a commodity for five two four is same as loss after selling it for, क्या कह रहा है, कोई भी चीज़ कमोडिटी मतलब कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको अगर मैं पाँच सौ चौबीस रुपये में बेचूँ ना तो मेरे को profit होता है। अब देखो profit कब होता है, profit होता है selling price minus cost price, यानी कि profit कैसे आएगा, बेचूँ अगर मैं पाँच five two five four is minus C P. अब कह रहा है ये profit हमेशा बराबर होगा कब, अगर मैं उसी चीज़ को अगर फोर नाइन टू में बेचूँ तो उतना ही loss होगा। अब loss क्या होता है, C P minus S P, यानी कि क्या हो जाएगा C P minus four five two. ये दोनों वैल्यू profit और loss दोनों क्या है बराबर, तो यहाँ से five two four minus C P किसके बराबर आ गया, C P minus four five two. ये इधर जाएगा तो प्लस में फाइव टू फोर को फोर फाइव टू में ऐड करेंगे तो नाइन सेवन सिक्स, और सी पी और सी पी ऐड होके टू सी पी। अब ये टू इधर मल्टीप्लाई में नीचे जाएगा डिवाइड में, तो नाइन सेवेंटी सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना एटी एट, यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट अपने पास ये टाइप फिफ्थ स्टार्ट होती है, यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। देखो क्या कह रहे हैं, orange are bought at the rate of ten for rupees twenty five. क्या किया जाता है, हर दस ऑरेंज पच्चीस रुपये के हिसाब से खरीदी जाती है and sold at the rate of nine for two rupees twenty five, rupees twenty five में नाइन के हिसाब से बेची जाती है। तो देखो इधर क्या दिख रहा है, एक जगह तो ये आर्टिकल दिख रहे हैं कि दस आर्टिकल खरीदे पच्चीस रुपये में, नौ आर्टिकल बेचे पच्चीस में, एक तरफ रुपये दिख रहा है तो आप क्या करोगे, एक तरफ आर्टिकल लिखोगे एक तरफ रुपये। पहला क्या कह रहा है, दस आर्टिकल पच्चीस रुपये में, फिर बेचा कैसे नाइन आर्टिकल ट्वेंटी फाइव में। हमेशा पहले ये करोगे, नाइन की ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा टू टू फाइव, ये होता है हमेशा कॉस्ट प्राइस। टेन की ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा टू टू फाइव जीरो, ये हमेशा क्या होता है सेलिंग प्राइस। तो यही मैंने लिख रखा है, एक तरफ आर्टिकल एक तरफ रुपए। पहले यहाँ से यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो कॉस्ट प्राइस आ जाएगा, फिर इसकी से मल्टीप्लाई करेंगे सेलिंग प्राइस। दो टू टू फाइव की चीज़ को टू फिफ्टी में बेचा, यानी कि कितने रुपए का फ़ायदा हुआ है पच्चीस का, किसके ऊपर टू टू फाइव पर, इंटू हंड्रेड। ठीक है, ट्वेंटी फाइव नाइन जा टू टू फाइव होता है, तो परसेंटेज कितनी आ गई hundred by nine percent. Hundred by nine percent को हम क्या लिख सकते हैं eleven whole one by nine percent भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है ए मैन बोट पेंसिल, वही फिर से क्वेश्चन, एक तरफ आर्टिकल एक तरफ रुपए, तो छः आर्टिकल चार रुपए में, फिर चार आर्टिकल छः रुपए में, फिर ऐसे मल्टीप्लाई हुई तो सौ सिक्सटीन सी पी आ गया, फिर ऐसे मल्टीप्लाई हुई तो थर्टीन एस पी आ गया। Profit कितने रुपए का हुआ है, थर्टी सिक्स माइनस सिक्सटीन बीस रुपए का। हमसे profit परसेंट पूछा है तो बीस, कॉस्ट प्राइस कितना sixteen into hundred, four five जा फोर फोर जा, फोर से कटेगा ट्वेंटी फाइव, कितना आ गया answer one two five percent. Next अपने पास type six, a book vendor sold a book, एक कोई बुक बेचने वाला दुकानदार है, वो एक बुक को बीस परसेंट loss पे बेचता है, यानी कि कोई सौ चीज सौ रुपये की चीज़ होगी बीस पे बेचेगा तो अस्सी परसेंट होगा, ठीक है। अगर वो उसको एक सौ आठ रुपये ज़्यादा में बेचे तो उसको profit हो जाएगा कितने परसेंट का, तीस का। Profit मतलब सौ की चीज़ पे तीस परसेंट का मतलब एक सौ तीस रुपये का होगा, यानी कि अस्सी परसेंट हो रहा था फिर एक सौ तीस, यानी कि हमारे हिसाब से कितने रुपए एक्स्ट्रा आ रहे हैं, फिफ्टी परसेंट एक्स्ट्रा। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये कितना है, वन जीरो एट, तो फिफ्टी परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, वन जीरो एट। हमसे हंड्रेड परसेंट की पूछी, हंड्रेड परसेंट की क्या हो जाएगी, one zero eight divided by fifty into hundred, fifty two जाए हंड्रेड, यानी कि क्या आ जाएगा टू वन सिक्स। नेक्स्ट है अ कुकर इज सोल्ड, फिर से वही क्वेश्चन, सिक्सटीन परसेंट के profit पे, यानी कि सौ की चीज़ कितने पे, वन वन सिक्स पे। अब उसको बीस रुपये ज़्यादा, if it has been sold for rupees twenty more, अगर वो बीस रुपये ज़्यादा में बेचता है तो बीस percent would have been gained. अब सौ पे बीस परसेंट यानी कि एक सौ बीस परसेंट मिल रहा है। हमारे हिसाब से कितना, चार परसेंट, इसके हिसाब से कितना, बीस। हमसे सौ परसेंट की वैल्यू पूछी है, फोर परसेंट की वैल्यू ट्वेंटी, तो सौ परसेंट की क्या आ जाएगी, twenty upon four into hundred. ये घटा फाइव, फाइव के हंड्रेड से मल्टीप्लाई क्या आ गया, फाइव हंड्रेड। अच्छे क्वेश्चन थे ये। नेक्स्ट अपने पास एक शॉपकीपर मार्क्ड हिज गुड्स, उसके सामान को शॉपकीपर बीस परसेंट अबाउ हिज सीपी, उसके कॉस्ट प्राइस से बीस परसेंट ऊपर रख देता है। तो मैंने अभी अभी एक फॉर्मूला बताया था, क्या कह रहा है, उसका गेन परसेंट निकालो। अभी भी बताया था increase into discount divided by hundred is equal to percentage. अब देखो इंक्रीज कर देता है बीस परसेंट, यानी कि सौ की चीज़ पर बीस बढ़ा देगा, यानी कि एक सौ बीस, ठीक है। डिस्काउंट दे रहा है पंद्रह परसेंट का, सौ की चीज़ पर पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मतलब eighty five divided by hundred. ऐसा करने से उसकी वैल्यू कितनी आ रही है, उसकी वैल्यू आ रही है दो, सोल्व करो दो, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फाइव जा फाइव से कैंसिल करोगे फाइव वन जा फाइव, सेवनटीन, सेवनटीन सिक्स जा कितना हो गया वन जीरो टू, यानी कि profit कितने का हो रहा है वन जीरो टू, मतलब सौ की चीज़ पे एक सौ दो में हो रही है, यानी कि कितने परसेंट का profit हो रहा है, दो परसेंट का profit हो रहा है। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। अब कुछ इन फॉर्मूलों के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे जो कि मैंने पहले पार्ट वन में भी बता दिए थे। कॉस्ट प्राइस निकालनी, अगर मार्केट प्राइस और डिस्काउंट है तो क्या हो जाएगा, market price into hundred minus discount divided by hundred, अगर profit है तो ऐड और loss है तो माइनस। मार्केट प्राइस के लिए भी सेम रहेगा, कॉस्ट प्राइस इधर आ जाएगा हंड्रेड प्लस मार्केट प्राइस है अगर इधर तो कॉस्ट प्राइस इंटू हंड्रेड, अगर profit है तो ऐड, loss है तो minus, divided by hundred minus discount. तो इन्हीं के ऊपर बेस्ड अब क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या है, shopkeeper buy an article for rupees one eight zero, यानी कि कॉस्ट प्राइस कितना दे रखा है, खरीद रहा है कोई चीज़ को एक सौ अस्सी रुपये में। वो क्या करना चाह रहा है, profit कमाना चाह रहा है बीस परसेंट का, तो profit परसेंट कितना हो गया ट्वेंटी परसेंट, और साथ में वो डिस्काउंट भी देना चाह रहा है दस परसेंट का, डिस्काउंट हो गया दस परसेंट का। हमसे मार्केट प्राइस पूछा है उस आर्टिकल का, तो मार्केट प्राइस का फॉर्मूला क्या है, मार्क देखो कॉस्ट प्राइस दे रखा हो और मार्केट प्राइस पूछे तो हम ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से फॉर्मूला लगाओ, क्या है, कॉस्ट प्राइस कितना one eighty into hundred plus profit होगा तो हंड्रेड में ट्वेंटी को ऐड करोगे one twenty divided by hundred के ऊपर दस परसेंट का डिस्काउंट, मतलब हंड्रेड में से टेन गया नाइन्टी, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट, नाइन टू जा एटीन जीरो, यानी कि ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, कितना आ गया टू फोर्टी। तो मार्केट प्राइस क्या है उस आर्टिकल का टू फोर्टी।
नेक्स्ट अपने पास अब की बार क्या दे रखा है, डिस्काउंट दे रखा है टेन परसेंट का, मार्कड प्राइस दे रखा है वन वन जीरो जीरो और गेन profit दे रखा है टेन परसेंट का, कॉस्ट प्राइस पूछा है तो कॉस्ट प्राइस के लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इससे ऊपर वाला ये क्या हो जाएगा, marked price into hundred minus discount. तो क्या हो जाएगा यहाँ से मार्कड प्राइस कितना one one zero zero into hundred minus discount, discount दस का हंड्रेड में से टेन गया नाइन्टी, profit दस का कमाना चाह रहा है हंड्रेड पे टेन जोड़ेंगे ये हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट, इलेवन वन जा इलेवन जीरो, तो यानी कि उसका क्या आ जाएगा कॉस्ट प्राइस नाइन हंड्रेड। नेक्स्ट अपने पास हमें सक्सेसिव डिस्काउंट निकालना होता है। सक्सेसिव डिस्काउंट निकालना बहुत आसान है। पहले क्या करो, हंड्रेड लिखो, उसके साथ जो भी वैल्यू वो देता जाए उसको मल्टीप्लाई में लिखते जाओ। बीस परसेंट का डिस्काउंट यानी कि हंड्रेड की चीज़ पे बीस का डिस्काउंट मतलब अस्सी की हो गई, नीचे फिर से हंड्रेड इंटू फिर दस परसेंट का डिस्काउंट, हंड्रेड की चीज़ पर दस परसेंट का डिवाइड मतलब नाइन्टी हो गया डिवाइडेड बाई हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट, मतलब कितना आ गया सेवेंटी परसेंट का, सेवेंटी टू परसेंट का डिस्काउंट देंगे। हंड्रेड की चीज़ पर सेवेंटी टू परसेंट का डिस्काउंट दे दिया यानी कि कितना आंसर आ गया ट्वेंटी एट परसेंट हमारा क्या हो जाएगा आंसर। ये Sainik school में आया हुआ है क्वेश्चन है। नेक्स्ट अपने पास एक shopkeeper buy an eighty article for rupees two four zero zero, किसी दुकानदार ने अस्सी आर्टिकल खरीद लिए चौबीस सौ रुपये में और वो उसको सोलह परसेंट के profit पे बेचना चाहता है, तो एक आर्टिकल बताओ हर एक आर्टिकल उसको कितने रुपए में बेचना होगा। तो पहले देखो अस्सी आर्टिकल का profit निकालेंगे, profit कैसे निकलेगा, profit percent into cost price, sorry ये जो खरीदे वो, तो सिक्सटीन परसेंटेज हटाने के लिए डिवाइडेड बाई हंड्रेड इंटू क्या आ गया टू फोर जीरो जीरो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट, ट्वेंटी फोर की सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा थ्री एट फोर आएगा। ठीक है, अब ये आ गया profit अस्सी आर्टिकल पर, हमसे एक की पूछा है तो यानी कि सेलिंग प्राइस अस्सी आर्टिकल का क्या हो जाएगा, जितने में उसने खरीदी है वो प्लस इतने रुपए का वो profit कमाना चाह रहा है, यानी कि वो चीज़ को कितने में बेचना चाह रहा है वो फोर एट सेवन टू यानी कि टू सेवन एट फोर में बेचना चाह रहा है। ये है पूरे अस्सी आर्टिकल वो इतने रुपए में बेचना चाह रहा है, तो एक आर्टिकल उसको कितने में बेचना पड़ेगा, टू सेवन एट फोर को एट्टी से डिवाइड करवा देंगे, यानी कि उसको हर आर्टिकल कितने रुपए में बेचना पड़ेगा, thirty four point eight zero रुपये में बेचना पड़ेगा। अब देखो क्या कह रहे हैं, A sold a watch to B, A ने बी को अपनी वॉच दे दी पाँच परसेंट के profit पे, मान लो ए की वॉच का सौ रुपये थे तो पाँच परसेंट का profit एक सौ पाँच हो गया। फिर क्या कह रहा है, बी ने वो वॉच सी को दे दी चार परसेंट के profit पे, यानी कि फोर परसेंट किसका, वन जीरो फाइव का, यानी कि four by hundred into one zero five, यहाँ से फाइव टू जा टेन जीरो, फाइव टू जा टेन वन, फोर फाइव जा, यानी कि कितने रुपए आ गया, ट्वेंटी वन को फाइव से डिवाइड करोगे तो फोर पॉइंट फाइव, यानी कि एक सौ पाँच के अंदर फोर पॉइंट फाइव ऐड करो तो कितना आ जाएगा one zero nine point five. कितने रुपए में बेच रहा है वो, one zero nine point two, sorry five से डिवाइड कर रहे थे वन जीरो नाइन पॉइंट टू। अब क्या कह रहा है सी, ये जो है ये वन हमारे हिसाब से तो कितने रुपए बढ़े, ये क्वेश्चन के हिसाब से कितना है वन जीरो नाइन टू। हमें ए वाला ए का प्राइस ए का निकालना है, ए का मतलब सौ की वैल्यू निकालनी है, तो क्या हो जाएगा one zero nine two divided by one nine zero point two into hundred. अब डेसिमल हटाएंगे तो एक जीरो ऊपर चली जाएगी, इससे ये कैंसिल आउट क्या आ गया थाउजेंड, यानी कि ए ने कितने रुपए दिए थे वॉच के लिए, थाउजेंड रुपए दिए थे, यही हमारा आंसर। दूसरा तरीका ये है, नीचे जो मैंने लिख रखा है ये कि पहले हंड्रेड की चीज़ थी, पाँच परसेंट का profit यानी कि वन हंड्रेड फाइव हो गया, फिर से चार परसेंट का profit यानी कि वन हंड्रेड फोर हो गया, और ये सारे रुपए मिलके कितना बन रहे हैं वन जीरो नाइन टू। इसको हम सोल्व कर लेंगे, ठीक है, वो तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। तो या तो चाहे आप इस मेथड से करो या फिर पहले ये और उसके बाद ये इस मेथड से करो। ये कुछ भी नहीं है, ये अभी कुछ नहीं है, ठीक है, इसको हटा देना। नेक्स्ट अपने पास by selling eight dozen of pencil, तो यानी कि selling price of eight dozen pencil, एक शॉपकीपर को फ़ायदा होता है selling price of one dozen pencil, यानी कि फ़ायदा कब होगा जब आठ पेंसिल, आठ डजन पेंसिल में से उसका कॉस्ट प्राइस घटाएंगे, S P minus C P करेंगे तभी profit होता है। तो क्या हो जाएगा selling price of eight dozen minus cost price of eight dozen किसके बराबर है, selling price of one dozen pencil. तो selling price of eight minus, यहाँ से देखो ये प्लस का इधर जाएगा माइनस का, तो S P of eight dozen minus S P of one dozen, ये इधर माइनस का इधर जाएगा प्लस इज इक्वल टू क्या आ जाएगा C P of eight dozen. अब एट में से ये वन जाएगा तो क्या बचेगा S P of seven dozen is equal to क्या आ जाएगा cost price of eight dozen. अब ये एस पी इस सी पी को नीचे ले आओ, इज इक्वल टू क्या आ गया एट बाई सेवन, यानी कि सात रुपये की चीज़ को आठ में बेच रहे हैं, एक रुपये का फ़ायदा हो रहा है। हमसे profit परसेंट पूछा है तो into C P divided by hundred क्या आ गया हंड्रेड बाई सेवन। इसको हम क्या लिख सकते हैं fourteen whole two by seven percent भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है सेलिंग प्राइस ऑफ सोलह article is same as money paid for twenty article. Mohan जो है सोलह आर्टिकल के लिए जितने रुपए पे करता है उतने बीस आर्टिकल के कॉस्ट प्राइस के लिए करता है। तो यानी कि क्या आ गया सी एस पी ऑफ सिक्सटीन किसके बराबर है सी पी ऑफ ट्वेंटी। ऐसे क्वेश्चन हमने बहुत कर लिए। तो S P upon C P क्या आ गया ट्वेंटी अपॉन सिक्सटीन। सोलह की चीज़ चालीस बीस में बेच रहे हैं, यानी कि चार रुपये का फायदा हो रहा है। Cost price hundred divided by ये फोर से फोर कैंसिल आउट, ये कितना आ गया पच्चीस परसेंट का फ़ायदा। नेक्स्ट हमें निकालना है, हमें डिफरेंस बताना है। पहला क्या कह रहा है डिस्काउंट दे रहा है वो फोर्टी परसेंट का पाँच सौ रुपये के ऊपर, तो फोर्टी परसेंट का डिस्काउंट कितने पे पाँच सौ रुपये पर, जीरो जीरो कैंसिल आउट कितना आ गया दो सौ, यानी कि पाँच सौ की चीज़ पर दो सौ रुपये का डिस्काउंट हो गया, मतलब तीन सौ रुपये में बेच रहा है। दूसरा क्या कह रहा है पाँच सौ रुपये के ऊपर दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिलाओ, एक थर्टी सिक्स का और एक फोर परसेंट का। तो पाँच सौ के ऊपर जब थर्टी सिक्स का दिलाओगे हंड्रेड माइनस थर्टी सिक्स करोगे सिक्सटी फोर आएगा, फिर हंड्रेड माइनस फोर करोगे नाइन्टी सिक्स आएगा।
ठीक है, सोल्व करो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट, फाइव से ये ट्वेंटी पे जाएगा, फिर टू से टेन पे जाएगा, थर्टी टू पे जाएगा, फिर फाइव पे जाएगा, ये सिक्सटीन पे जाएगा, और ये और कोई कैंसिल आउट हो जाएगा किसी से? नहीं, अब नहीं होगा। जब इसकी मल्टीप्लाई करवाओगे आप तो ये जो वैल्यू आएगी इसमें से हमें क्या करना है, इस वाली वैल्यू में से इस थ्री हंड्रेड को क्या करना है, माइनस करना है, तो अपना आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट टू जीरो, क्योंकि डिफरेंस पूछ रहा था कि पहले पाँच सौ के ऊपर चालीस परसेंट डिस्काउंट दिलाओ, फिर पाँच सौ के ऊपर दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिलाओ, दोनों आंसर आएंगे, उन दोनों को क्या कर दो, डिफरेंस कर दो, माइनस कर दो। लास्ट क्वेश्चन अपने पास, एक कोई भी एजेंट है खरीदने वाला, ठीक है, जो सामान को खरीदता है बेचता है, वो टीवी को क्या करता है, दस हज़ार रुपये लिस्ट कर देता है। दस पहले तो टीवी के मार्केट प्राइस दे दिया उसने दस हज़ार, फिर दो डिस्काउंट दे देता है, तो दस हज़ार के ऊपर जब दस परसेंट का डिस्काउंट देगा मतलब नाइन्टी, और ट्वेंटी परसेंट का देगा मतलब एट्टी, दो जीरो से दो जीरो ख़त्म, दो जीरो से दो जीरो ख़त्म, यानी कि सेवन टू जीरो जीरो, दस हज़ार की चीज़ पर उसने बहत्तर सौ रुपये का डिस्काउंट दे दिया। ठीक है, अब क्या कह रहा है, he spend ten percent of his C P on transport, दस परसेंट उसने ट्रांसपोर्ट पर खर्च कर दिया, यानी कि बहत्तर सौ रुपये तो वो क्या करेगा, दुकानदार को दे के आएगा, प्लस दस परसेंट इस सेवन टू जीरो जीरो का कि क्या पे देगा, ट्रांसपोर्ट पे देगा, तो कितना हो जाएगा seven two zero zero, seven two zero zero का दस परसेंट कितना होगा सेवन ट्वेंटी, यानी कि उसके रुपए कितने लगे सेवन नाइन टू जीरो। ठीक है, at what price should he sell, तो अब ये उसकी कॉस्ट प्राइस खरीदने, खरीदा कितने में सेवन टू नाइन जीरो। अब हमें बताना है कि वो उसको दस परसेंट profit पे बेचना चाह रहा है, तो बताओ वो उसको कितने रुपए में बेचना पड़ेगा। तो सेवन टू नाइन जीरो, दस परसेंट का profit मतलब वन वन जीरो पे बेचना चाह रहा है वो, तो एक जीरो से एक जीरो ख़त्म, एक जीरो से एक जीरो ख़त्म, सेवन नाइन टू की इलेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा एट सेवन वन टू, यानी कि उसे वो चीज़ कितने रुपए में बेचनी पड़ेगी, एट सेवन वन टू में बेचनी पड़ेगी, तब जाके उसको कितने रुपए का profit होगा, दस परसेंट का profit होगा।